सो, दोस्तों यार पहली बार GATE यानी डेटा साइंस का पेपर कल होने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट एक्साइटेड हैं इसको बिकॉज ये GATE का पेपर पहली बार हो रहा है। इससे पहले कभी भी डेटा साइंस का पेपर नहीं हुआ है जो कि कल होने वाला है। और दोस्तों आप सब लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं यानी इस पेपर को लेके कल आप पेपर लिखने वाले हैं। और कहीं ना कहीं बहुत सारे स्टूडेंट टेंशन में भी हैं, सर पेपर कैसा आएगा, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट आएगा या बेसिक आएगा या मॉडरेट आएगा। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये चल रहा है कि सर हम तो घबरा रहे हैं, हमने कंप्यूटर साइंस की तैयारी की है, डेटा साइंस का उतना नहीं पढ़ा है, या बाकी ब्रांच वाले बच्चे भी कहीं ना कहीं बहुत सारे बच्चे टेंशन में हैं, मैसेज भी कर रहे हैं क्या सर बहुत डिफिकल्ट पेपर आने वाला है, सर अभी से डर लग रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये पेपर पहली बार हो रहा है और जब पहली बार कोई भी पेपर होता है तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट पेपर नहीं आने वाला है। पेपर बेसिक आएगा, यानी बेसिक कुछ क्वेश्चंस आएंगे, कुछ मॉडरेट क्वेश्चंस आएंगे, थोड़े बहुत क्वेश्चन 10 या 5 क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। और ऐसा हमेशा से gate exam में होता है, यानी कोई भी पेपर हो वहां 5 से 10 क्वेश्चन हमेशा से डिफिकल्ट देखने के लिए मिलते हैं और इतने ही क्वेश्चन डेटा साइंस के पेपर में आपको देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं राहुल सर, जैसे कि आप तो डेटा साइंस के बहुत सारे बच्चों को आपने पढ़ाया, तो इसके अंदर जो सिलेबस सर मैथमेटिक्स का है और एप्टीट्यूड का है, तो मैथ और एप्टी बच्चों को कैसे हैंडल करना चाहिए, कैसे उस पेपर को सॉल्व करें।
यस सर, कैसे करना चाहिए। हेलो स्टूडेंट्स, कल आप लोगों का पेपर होने वाला है, तो आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है कि पेपर को बहुत किस तरह से अप्रोच करना है, पहले इस बात पर हम बात कर लेते हैं। पहली बार ये पेपर है और दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं कि किस तरह का पेपर आएगा, टफ आएगा या कैसा आएगा। तो आप लोगों को बस ध्यान रखना है कि जो सिलेबस में हमने आपको पढ़ाया हुआ है, अब कोई भी चीज़ आपको एक तो नया नहीं पढ़ना है, पहली बात, ना कोई क्वेश्चन लगाना है, जो भी है रिवाइज करना है। सबसे पहले मैथमेटिक्स का वेटेज ही 40 मार्क्स का है, 30 से 40 मार्क्स। तो आप सबसे पहले लीनियर अलजेब्रा करेंगे, इसके बाद आप कैलकुलस करेंगे, इसके बाद तीसरा जो आप अटेम्प्ट करेंगे वो प्रोबेबिलिटी करेंगे। और प्रोबेबिलिटी को हमने बहुत ही अच्छे ढंग से आप लोगों को पढ़ाया हुआ है, पूरा फुल पेपर पढ़ाया हुआ है, जितनी भी चीज़ें हैं बहुत सारे टफ और चैलेंजिंग प्रॉब्लम्स कराए हुए हैं। तो आप लेकिन उसको बाद में करें, क्योंकि अगर आप प्रोबेबिलिटी करना स्टार्ट किए और लॉजिक अगर क्रिएट आपके दिमाग में नहीं हो पाया या क्लिक नहीं किया तो आप वहीं पर बहुत डिमोरलाइज हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। तो आप वो सब चीज़ें ना करें, पहले लीनियर अलजेब्रा, फिर कैलकुलस, फिर आपको एप्टीट्यूड करना है, क्योंकि एप्टीट्यूड बहुत सिंपल होगा, ज़्यादा टफ नहीं होगा। प्रोबेबिलिटी भी मॉडरेट होगी, बहुत टफ नहीं आएगी, क्योंकि आपका पेपर अप्लाइड है, कोई बहुत थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी कि बहुत कोर ऐसा बहुत बात पूछी जाए। तो ये चार चीज़ें आपको इस अप्रोच में करनी है। पहला लीनियर अलजेब्रा, दूसरा कैलकुलस, तीसरा आपको एप्टीट्यूड और चौथा प्रोबेबिलिटी। अगर प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन सिंपल हो तो उनको आप पहले अप्रोच कर सकते हैं, वो क्वेश्चन आप पढ़ोगे आपको पता चल जाएगा। अब रही बात, मैं आगे सर से पूछूंगा कि आगे जो और पेपर हैं, जैसे डिस्क्रीट मैथ्स का भी कुछ पोर्शन है, इसके अलावा डेटा वेयर हाउस है, इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और मशीन लर्निंग है। तो थोड़ा मशीन लर्निंग में आपको बता देते हैं। मशीन लर्निंग में जो चीज़ें आएंगी ज़्यादातर आपका रिग्रेशंस आ सकता है, उसको आप पढ़ के जाइए, नेव बेस थ्योरम पढ़ के जाइए आप। इसके बाद सुपरवाइज लर्निंग, अनसुपरवाइज लर्निंग, इसको पढ़ लीजिए। और ज़्यादा आप परेशान मत होइए, मशीन लर्निंग भी बेसिक पूछा जाएगा, उतना ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि आपने सैम्पल पेपर ऑलरेडी देखा हुआ है, तो आपको पता है कि पेपर की डिफ़िकल्टी या पेपर कैसा आने वाला है, थोड़ा आइडिया है आपको। अब मैं कुछ टॉपिक के बारे में सर से पूछूंगा कि किस तरह से अप्रोच रखना चाहिए, जैसे आपका data structure, programming, discrete maths, data warehouse और एआई। तो अंकित सर आप बताइए किस तरह से रखना
हाँ, देखो दोस्तों यार, जो सब्जेक्ट जैसे कि मैं एल्गोरिथम की बात करूं या डेटा स्ट्रक्चर की बात करूं या डीबीएमएस की बात करूं, तो ये सब्जेक्ट के जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो उसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जैसे कि GATE कंप्यूटर साइंस में पहले से पूछते आए हैं। तो आपने यानी सैंपल पेपर भी देखा होगा, तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस उस टाइप के ही पूछे गए थे। तो जो भी सब्जेक्ट है यानी डेटा स्ट्रक्चर हो या फिर एल्गोरिथम हो या आपका डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम हो, इन सब्जेक्ट के क्वेश्चन वैसे ही पूछे जाने वाले हैं। तो इन सब्जेक्ट को लेके आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। आपने GATE कंप्यूटर साइंस प्रिपेयर किया ही है तो ये सब्जेक्ट आप बहुत आराम से सॉल्व कर पाएंगे। प्रोग्रामिंग इन पाइथन है यहाँ पे, प्रोग्रामिंग इन सी नहीं है। प्रोग्रामिंग इन पाइथन के भी बहुत ज्यादा सवाल आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे, जैसे कि सैंपल पेपर में आपको दिखाया गया था। तो यानी ऑन एन एवरेज मैं आपको बता दूं, ये पेपर बहुत एक्सट्रीम जो आप सोच रहे हो डिफिकल्ट होने वाला, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप रिलैक्स रहिए, बहुत प्यार के साथ इस पेपर को अटेम्प्ट कीजिए और अपना बेस्ट दीजिए। जब आप अपना बेस्ट दोगे तो दोस्तों रिजल्ट भी आपको बेस्ट ही मिलेगा। राहुल सर।
हाँ, तो ये हमने लिख भी दिया है बच्चों के लिए, linear algebra, calculus, probability, aptitude. और प्रोबेबिलिटी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कम से कम हमने 1500 क्वेश्चंस कराए हुए हैं, अच्छे ढंग से डीपीपी आपने की हुई है, आपको पता है कि लेवल क्या था, तो आप लोगों की प्रोबेबिलिटी के लिए परेशान नहीं होना है कि वहां पर गए और चीज़ें आपने बिगाड़ दी। आप इस पैटर्न में बस फॉलो करिए। इसके बाद जो सर ने आपको बताया हुआ है वेयर हाउस के अलावा आपका discrete, Python,
machine learning, AI,
machine learning और एआई। आपका एमएल और एआई में भी सिंपल ही होगा। और वेयर हाउस जो सर बात बोल रहे हैं वो बिल्कुल एक बहुत एक्सपीरियंस के बाद बोल रहे हैं कि जो ये टॉपिक है आपका, डिस्क्रीट हो गया, पाइथन हो गया, प्रोग्रामिंग हो गया, एल्गोरिथम, ये GATE का जो लेवल है उसी तरह से क्वेश्चन आएंगे कि ज़्यादा टफ भी नहीं होगा। पेपर एक ऐसा होगा कि एक एवरेज बच्चा भी अच्छे ढंग से उसको कर पाए।
बिल्कुल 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 सर। तो सर ये आप लेके आए हैं, आप बताइए बच्चों को।
और एक चीज और बता देता हूं आप लोगों को कि कल हमारा पेपर का एनालिसिस होगा। जैसे ही आपका पेपर खत्म होगा, इसी चैनल पर जिस पे ये वीडियो जाएगा, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक को डाल देंगे, वहां पर आप आ सकते हैं।
मैं फुल पेपर एनालिसिस करूंगा मैथमेटिक्स के पोर्शन का, एमएल का, सभी का, सारे हमारे एजुकेटर्स अवेलेबल होंगे और यहाँ पर आप पेपर को देख सकें।
और यार देखो, आप में यदि विश्वास है कि मैं कर सकता हूं तो आप 100% दोस्तों कर सकते हो। तो यार अपने आप को एकदम मजबूत कर लीजिए, नहीं मैं ये एग्जाम फोड़ के आऊंगा, ठीक है, तो आप 100% एग्जाम को फोड़ के आने वाले हो।
अब
यदि आपने मन में ये बना लिया मेरे से नहीं हो पाएगा, तो दुनिया की कोई भी ताकत दोस्तों आपसे उस एग्जाम को नहीं निकलवा सकती। तो आपको अपने आप पे विश्वास रखना है कि सर मैं ये एग्जाम फोड़ के आऊंगा, और यार मुझे पता है कि आप दोस्तों फोड़ के आने वाले हो। अब एग्जाम के बाद हम आपसे मिलेंगे, कहां मिलेंगे दोस्तों? ये हमारे पास डीएस डेटा साइंस एआई का जो पेपर है, यानी इसका लाइव पेपर एनालिसिस होगा, ठीक है, बहुत बेहतरीन तरीके से, यानी सारी फैकल्टी डेटा साइंस के और जो एआई का पेपर है उसके एक एक क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चंस हमारे पास आएंगे उन सारे क्वेश्चंस का आपको यानी लाइव हम पेपर दोस्तों सॉल्व करेंगे और बहुत ज्यादा आपको मजा आएगा इस पेपर के सॉल्यूशन में।
मैं एक चीज और बोलूंगा सर, आपको नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है, अब कुछ भी नहीं होना।
हम्म,
अब अंकित सर कुछ बदल नहीं सकता है 24 घंटे में, जितना पढ़ा हुआ है अच्छे से दो, प्रिपेयर करो, जो भी होगा फ्यूचर के बारे में मत सोचो, अच्छी नींद लो, आराम से जाके पेपर करना है बस, और कुछ मैं नहीं कहना चाहूंगा।
बिल्कुल
और बेस्ट विशेष आप लोगों को एकदम बिल्कुल।
दोस्तों 12:15 पे मिलेंगे सर, पेपर तो 12:30 बजे खत्म होगा, 12:15 पे मिलके क्या करेंगे तो 12:15 पे हम मिलके दोस्तों यानी प्रीवियस ईयर कंप्यूटर साइंस का क्या कट ऑफ था, कैसे था, या क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती, इन सब के बारे में आपको क्या करेंगे दोस्तों बात करेंगे। और इसके अलावा दोस्तों मैं एक चीज आपको और बता दूं, सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे यार हमने आपको बताया था कि यार Unacademy प्लेटफॉर्म पर अफोर्डेबल प्राइस के अंदर आपको कोर्स मिलने वाला है। तो यानी अभी इसका जो कोर्स का प्राइस है वो 9870 है और जिसकी वैलिडिटी दोस्तों यानी फोर्थ ऑफ फेब तक है। ये कोर्स का प्राइस सिर्फ 4 फेब तक रहने वाला है। अब देखो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं ये कंफ्यूजन चल रहा होगा कि सर इसको यदि हम पे करेंगे तो हमको कौन सा बैच मिलेगा, आपको ये वाला कोड लगाना है, बैच कौन सा मिलेगा। दोस्तों यहां पे सब्सक्रिप्शन मॉडल है, यानी उस एक साल के अंदर जितने भी बैचेस लॉन्च होंगे वो सारे बैचेस को आप एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि GATE computer science, GATE data science, Hindi English दोनों बैचेस रहेंगे। इसके अलावा कैंपस प्लेसमेंट वाला बैच रहेगा। इसके अलावा यदि इसरो की वैकेंसी आती है तो इसरो के लिए हम बैच लेके आएंगे, एनआईसी की वैकेंसी आती है एनआईसी के लिए बैच लेके आएंगे, ठीक है, बार की वैकेंसी आती है बार के लिए बैच लेके आएंगे। तो जितने भी बैचेस हम एक साल के अंदर लेके आएंगे आप सारे बैचेस इसके अंदर दोस्तों क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। आपको अलग-अलग बैच के लिए अलग से फीस पे करने की दोस्तों कोई भी जरूरत नहीं है।
जरूरत नहीं है।
तो all the best, thank you.
All the best, thank you, bye bye.